तो भाई कल Adipurush का मैंने टीजर देखा और उस टीजर को देखने के बाद भाई मेरे सर में, पूरी बॉडी में सब जगह इतना दर्द हो गया कि भाई इतने साल लगाने के बाद कोई इतना घटिया प्रोडक्ट कैसे दे सकता है। आपको सिर्फ एक स्टोरी को अडेप्ट करना है। भाई Ramayana को कौन नहीं जानता, हम सभी के दिल में Ramayana है, हर बच्चे बच्चे को वो स्टोरी पता है और तुम उसका ऐसा अडेप्टेशन करोगे। इसके बारे में जो भी बात कर रहा था वो ये कह रहा था कि भाई इसके VFX एकदम टॉप नॉच होने वाले हैं, कि इसकी जो VFX क्वालिटी होगी वो मार्वल के लेवल को मैच करेगी। भाई मार्वल का लेवल तो छोड़ दो, ये तो कार्टून नेटवर्क के लेवल पर आ गए भाई। भाई VFX को देखने के बाद मैं इतना ज्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ, इतना नकली लग रहा है यार वो। और ऊपर से Prabhas, मतलब वो कहाँ से श्री राम लग रहे हैं यार। श्री राम के फेस पे एक ग्लो होता है और उनका फेस देख के लगता है कि भाई ये आदमी एक हफ्ते से सोया नहीं है, इतने बड़े बड़े डार्क सर्कल्स हैं उसके। और Prabhas की बॉडी, भाई वो क्या नकली एब्स हैं यार, वो बिल्कुल साफ पता चल रहा है कि पता नहीं कितना टाइम तो उनकी बॉडी को रिटच करने में ही लगा होगा यार, ये क्या मजाक है। और ऊपर से Ravan का कैरेक्टर जो Saif Ali Khan ने प्ले किया, भाई Ravan के स्पाइक्स हैं, क्या बेवकूफ हो गए तुम, यहाँ से दो कट लगाए हुए हैं ऐसे, क्या भाई दिल्ली का कोई छपरी लौंडा है क्या वो? और उसकी इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ी, भाई बिल्कुल एकदम शेप दी हुई है दाढ़ी को, और वो क्या फालतू सा चमगादड़ बनाया है यार, वो उस चमगादड़ पे उड़ते हुए आता है, मतलब क्या मजाक बनाया है ये। इतना टाइम लेने के बाद, इतने सारे एफर्ट के बाद क्या इतना टट्टी प्रोडक्ट निकालोगे तुम? मुझे ये लगता है कि भाई पीछे जो सब लोग बैठे हुए थे, डायरेक्टर, कास्ट, एक्टर्स, वो सब यही सोचते हैं कि यार लोग बेवकूफ हैं, लोगों को कुछ समझ नहीं आता। आजकल ये चीजें नहीं चलती हैं यार। मैं अभी हाउस ऑफ द ड्रैगन और लॉर्ड ऑफ द रिंग्स देख रहा हूँ, टॉप नॉच, मैं ये, मैं कंपेयर भी नहीं कर सकता भाई उनके VFX से इसको। और मुझे ये लगता है कि भाई जब तुम इतना बढ़िया कुछ देखते हो, लाइक तुम्हारे पास ऑप्शन इतने सारे हैं, कोई इसे क्यों ही देखेगा यार। और सबसे बड़ी बात भाई, इसका जो वानर सेना का अडेप्टेशन है, उससे अच्छा वानर का अडेप्टेशन ना मोबाइल गेम्स में होता है। इतना बुरा अडेप्टेशन है भाई, मेरे को बहुत ज्यादा ह्यूमिलिएशन भी फील हो रहा है कि यार इतना ज्यादा डिसरिस्पेक्टफुल कैसे हो सकते हो तुम। तो भाई होप तो मुझे इससे बहुत थे, लेकिन भाई इसके टीजर को देखने के बाद मेरा ऐसा सिर में दर्द हुआ है भाई, मुझे तो इसको देखने का मन नहीं है, मेरे पास इतना फालतू पैसा नहीं है, फालतू टाइम नहीं है जो मैं इसको दूंगा। आप बोल सकते हो कि मैं टीजर से इस मूवी को जज कर रहा हूँ, भाई ये मूवी भी बहुत बहुत बेकार होने वाली है। It's a waste of time and money. So that's it for the video, thank you for watching. अगर आप और ऐसा कंटेंट देखना चाहते हो तो subscribe to my channel. Bye bye.